प्रणाम दोस्तों, मैं review pandey एक बार फिर उपस्थित हूं आप लोगों के बीच में एक नई मूवी का रिव्यू लेकर। मूवी का नाम है Phone Bhoot. बात करें इस मूवी की, इस मूवी में मुख्य रूप से आपको नजर आने वाले हैं Siddhant Chaturvedi, Ishan Khattar, Katrina Kaif ma'am, Jackie Shroff, Sheeba Chaddha आदि आदि। और इस मूवी का निर्देशन किया है गुरमीत सर ने, जिनकी mirzapur ऑलरेडी आप लोग देख चुके हैं। और ये मूवी दो घंटे पंद्रह मिनट की रन टाइम के साथ आपके नज़दीकी सिनेमाघरों में रिलीज़ हुई है। बात करें कहानी के कहानी के प्लॉट की, तो कहानी दो दोस्तों की कहानी है जिनका नाम मेजर और गुल्लू होता है। और ये दोनों एक नंबर के निकम्मे निठल्ले इंसान हैं, मतलब कोई काम धंधा नहीं है। जहां एक और भूत की कहानी, मूवीज़, स्टोरीज़, ऐसी कहानियां भूत प्रेत वाली लोगों को डराती हैं, वहीं इन लोगों को ऐसी कहानियां रोमांचित करती हैं। अगर आप इनके घर का दृश्य देखेंगे तो घर के जितने इंटीरियर हैं सभी भूतिया सेटअप के हैं। इन्होंने अपने पूरे घर को एक हॉरर हाउस की तरह डिज़ाइन किया हुआ है। आप कई सारे रेफरेंस देख सकते हैं, चाहे वो कॉफ़ी मग हो, मिल्क शेकर हो, कुछ भी आप देखेंगे वो सब कुछ एकदम भूतिया स्टाइल वाला देखने को मिलेगा। पास में ये लोग काफ़ी सारे ऐसे बिजनेस स्टार्ट कर चुके हैं जो कि सब फ्लॉप हो गए हैं। हाल में वो लोग एक इवेंट ऑर्गेनाइजर का बिजनेस कर रहे होते हैं और इन लोगों का जो थीम होता है वो भी हॉरर होता है, जैसा कि इनको पसंद है। और ऐसे ही किसी इवेंट के दौरान इन लोगों के साथ कुछ ऐसा होता है कि इनको एक पावर मिल जाती है, ये लोग भूतों को देख और सुन सकते हैं। और ऐसे ही एक इवेंट के दौरान इन लोगों की मुलाकात होती है एक बहुत ही प्यारी, बहुत ही खूबसूरत भूतनी रागिनी, जो कि कैटरीना मैम ने प्ले किया है, उससे होती है। और जब इन दोनों निकम्मों को साथ मिलता है एक खूबसूरत भूतनी का, तब शुरू होता है Phone Bhoot का बिजनेस। ये तीनों मिलकर बहुत समाज सेवा करते हैं और काफ़ी भूतों को मोक्ष दिलाते हैं और इसके बदले इनको काफ़ी पैसा मिलता है और समाज में इज्जत मिलती है। अब लेकिन आप सोच रहे होंगे कि रागिनी तो भूत है, उसको पैसों की क्या ज़रूरत, तो अब वो क्यों इनका साथ देती है, ये जानने के लिए आपको ये मूवी देखनी पड़ेगी। जहां आज की जनरेशन सोशल मीडिया से पूरी तरह से घिरा हुआ है, जो कि मीम्स को ही खाता है, पहनता है, सोता है, ओढ़ता है, कम शब्दों में अगर हम कहें तो वो मीम्स ही जीता है, तो ऐसी ऑडियंस को ये मूवी पसंद आने वाली है। इस मूवी में मीम्स का रेफरेंस भर भर के है, मतलब एकदम मीममय मूवी हो गई है ये। इन मीम्स के अलावा मूवी में बहुत सारे बॉलीवुड मूवीज़ के रेफरेंसेस लिए गए हैं और वो जो रेफरेंसेस हैं वो बहुत ही बुद्धिमानी के साथ प्रयोग किए गए हैं और वो सहजता से आपको गुनगुनाने का काम करते हैं। बात करें एक्टिंग डिपार्टमेंट की, तो जो Siddhant Chaturvedi का किरदार है, मेजर का किरदार, वो एक ऐसा किरदार है जो फिजिकल कॉमेडी भी करता है, मतलब मौखिक कॉमेडी के साथ साथ फिजिकल कॉमेडी भी करता है और उन्होंने इस किरदार को बहुत ही अच्छे से निभाया है। दूसरा किरदार गुल्लू का किरदार है, जो कि एक साउथ इंडियन लड़का है। उस किरदार को Ishan Khattar जी ने निभाया और बहुत ही अच्छे से निभाया। उसकी जो इस इनोसेंसी दिखाई और एक जो चालाकी दिखाई वो बहुत ही बखूबी से दिखाई गई है, मतलब वो कैमरे के साथ बहुत अच्छे से खेले हैं। और इसमें आपको नज़र आने वाली है सदी की सबसे खूबसूरत भूतनी katrina kaif मैम, जिनके किरदार का नाम रागनी है, और उन्होंने भी जितना उनको काम मिला था अच्छे से उसको निभाया है। इसके अलावा तांत्रिक आत्माराम के किरदार में आपको जैकी दादा नहीं देखने को मिलेंगे, और जैकी दादा ने अपना जो किरदार है अच्छे से निभाया, उन्होंने अपना नेचुरल निभाया, वो जो उनका बीड़ू वाला एक्सेंट होता है उन्होंने उसको पकड़ के निभाया है। इसके अलावा आपको शिबा चड्ढा मैम भी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने चिकनी चुड़ैल का किरदार निभाया है। हमने कई सारी मूवीज़ में प्रोडक्ट प्लेसमेंट ज़रूर देखा है, लेकिन जैसा प्रोडक्ट प्लेसमेंट इस मूवी में यूज़ किया गया है वो आपने नहीं देखा होगा। चाहे वो कैटरीना मैम का जो स्लाइस वाला ऐड है, उसको मतलब पूरा ऐड इन लोगों ने दिखा दिया है, लेकिन जब वो सीन आप उस मूवी में देखेंगे तो आप मतलब एकदम उस सीन में खो जाएंगे, आपको बहुत ही आनंद आने वाला है। इसके अलावा चाहे वो विक्स का ऐड हो, चाहे वो वैशमोल का ऐड हो, चाहे वो बोट का एंडोर्समेंट हो, उन सभी चीज़ों को, सभी एड्स को इतना बखूबी से यूज़ किया गया है इस मूवी में कि वो उस सीन को और एक लेवल अप बढ़ा देते हैं। मूवी की शुरुआत, मध्यांतर और अंत में आपको एक वॉइस ओवर सुनने को मिलेगा। हालांकि वो वॉइस ओवर हिंदी में, शुद्ध हिंदी में उन्होंने रखने का प्रयास किया है, लेकिन जो चलचित्र को चालचित्र बोलते हैं उसको छोड़ दिया जाए तो बाकी बहुत ही कॉमेडी वाला वो वॉइस ओवर है। आपको सुन के मज़ा आएगा, चाहे आप वो स्टार्टिंग में सुने, मध्यांतर में सुने या लास्ट में सुने, आपको मज़ा आने वाला है। हालांकि ये मूवी एक हॉरर कॉमेडी जॉनर की थी, लेकिन इसमें हॉरर आपको बिल्कुल देखने को नहीं मिलेगा। मतलब एक भी सीन ऐसा नहीं है जहां आप डरे हों। तो इस मूवी को हॉरर हटा दिया जाए, कॉमेडी रखा जाए तो काफ़ी अच्छा है। और इस मूवी को देखते वक्त आप कृपया अपना दिमाग ना लगाएं, ये बिल्कुल ही मीनिंगलेस, लॉजिकलेस, एकदम मीममय मूवी है। बात करें मूवी के फर्स्ट हाफ की, तो मूवी का फर्स्ट हाफ काफ़ी अच्छे पेस में लिखा गया, काफ़ी अच्छे से बीत जाता है। और अगर आप आज की जनरेशन यूथ हैं जिनको मीम्स पसंद है, जो मीम्स को जीते हैं, तो आप इस मीम्स के रेफरेंस को समझ पाएंगे और आपको काफ़ी हद तक मज़ा आने वाला है। आप थ्रू आउट मूवी हंसते मुस्कुराते रहेंगे, ये मूवी आपको गुदगुदाती रहेगी। मूवी के फर्स्ट हाफ में इन लोगों का बिजनेस शुरू हो चुका होता है और ये भूत कैप्चरिंग वाला बिजनेस शुरू कर चुके होते हैं और काफ़ी सारे भूतों को मोक्ष भी दिला चुके होते हैं। और फर्स्ट हाफ में ही एक आपको कैमियो भी देखने को मिलेगा, वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। और जैसे ही इंटरवल होता है, इंटरवल में वो जो वॉइस ओवर है वो भी बहुत अच्छा है, सुनिए आप लोग भी।
देवियों और सज्जनों, ये हमारे चल चरित्र का मध्यांतर है। अगर डर या हंसी के मारे अभी कुछ निकला नहीं है तो निकट के शौचालय हो आए। आशिक भाइयों से निवेदन है कि पप्पी झप्पी से फुर्सत मिल गई हो तो बहन जी को पॉपकॉर्न भी खिलाएं। मिलते हैं ब्रेक के बाद। <laughs>
क्यों भाई, आ गया स्वाद? तो ये वॉइस ओवर सुनने के बाद थोड़ी एक्सपेक्टेशन आपकी और बढ़ जाएगी, लेकिन सेकंड हाफ इस एक्सपेक्टेशन से नीचे चला जाता है। और मूवी के सेकंड हाफ में कैटरीना मैम का एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है कि वो कैसे उनकी डेथ हुई थी और वो कैसे भूत बन गई। तो वो जो सीन आता है, उनकी जो एक इमोशनल लव स्टोरी दिखाते हैं, तो वो मुझे लगता है कि काफ़ी लेट हो गया दिखाने में। मतलब आप उनकी स्टोरी से उतना कनेक्शन नहीं बना पाते हैं, इसलिए आपको ज़्यादा वो बांध के नहीं रख पाती और मूवी का जो ग्राफ है वो गिरने लगता है। मूवी का सेकंड हाफ और बेहतर किया जा सकता था, ऐसा मुझे लगता है कि और बेहतर होता तो मज़ा आता। बात करें मूवी के क्लाइमैक्स की, क्लाइमैक्स और भी अच्छा हो सकता था। मतलब जितना इन्होंने दिखाया है, जो फन फैक्टर, फन एलिमेंट इन्होंने डाले हैं, जो मूवीज़ का रेफरेंस दिया है, मीम्स मटेरियल डाला है, वो अच्छा है, लेकिन इसको और भी बेहतर किया जा सकता था। वो पंद्रह मिनट मतलब पंद्रह से बीस मिनट आपको और हंसा सकते थे, लेकिन ठीक है, जितना किया है उतना काम चल जाता है। मूवी का जो टेक्निकल डिपार्टमेंट है, चाहे वो सिनेमाटोग्राफी हो, बैकग्राउंड म्यूज़िक हो, कैमरा वर्क हो या एडिटिंग हो, वो बहुत ही अच्छा है। वो जो थोड़े थोड़े हॉरर सीन्स हैं उनमें जो बैकग्राउंड म्यूज़िक है और जो थ्रू आउट मूवी में कॉमेडी सीन्स के में बैकग्राउंड म्यूज़िक चलते हैं, वो काफ़ी अच्छे से दिए गए हैं। तो वो सब देखने के बाद आपको और मज़ा आता है, अच्छी लगती है आपको मूवी। तो अब तक आपने मेरा व्यू सुना, इस मूवी को देखने के बाद मुझे कैसा लगा, तो अब चलिए इसको संक्षिप्त में जान लेते हैं और बात करते हैं कि आपको ये मूवी देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। तो मूवी की जो शुरुआत है, मूवी की जो कहानी है, वो ऐसे दो दोस्तों, निकम्मे दोस्तों की कहानी है जिनके पास कोई काम धंधा नहीं है, एकदम दिन भर घर में पड़े पड़े खटिया तोड़ते रहते हैं। अब इन दोनों की मुलाकात कैसे एक भूतनी से होती है और इनका भूत बिजनेस शुरू हो जाता है, Phone Bhoot, और कैसे ये भूतों को मोक्ष दिलाने हैं, कहानी बस इन्हीं सब के बारे में होने वाली है। मूवी का जो बैकग्राउंड म्यूजिक है वो बहुत अच्छा है, बहुत आपको पसंद आने वाला है। इस मूवी का जो म्यूजिक दिया है तनिष्क बागची जी ने दिया है। तो जब तनिष्क बागची जी इसमें आ गए हैं तो आपको जो पुरानी मूवीज़ के गाने हैं वो कुछ नए अंदाज में आपको देखने को मिलने वाले हैं। मूवी में मीम रेफरेंसेस काफ़ी अच्छा है, काफ़ी ज़्यादा है। जो पॉप कल्चर्स हैं वो भी बहुत यूज़ किए गए हैं और कई सारे मीम्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे, चाहे वो चार कंधों पे वो जो एक ताबूत लेके चार लोग डांस करते हैं वो वाला हो, चाहे mirzapur से वो जो मुन्ना भैया की गोली से दूल्हा मरता है उसका रेफरेंस हो, बहुत सारे मीम रेफरेंस आपको इसमें मिलने वाले हैं। और चाहे वो बॉलीवुड मूवीज़ हों, चाहे ये जो आजकल मीम्स चल रहे हैं इन सब का, तो अच्छा खासा मीम एक्सपीरियंस आपको इसमें मीम मटेरियल देखने को मिलने वाला है। आप नई जनरेशन है, नई ऑडियंस है, आपकी उम्र मतलब सोलह, सत्रह, अठारह से लेके एकदम पच्चीस, सत्ताईस, अट्ठाईस तक है, तो आपको ये मूवी पसंद आने वाली है क्योंकि आप मीम्स को ही जीते हैं। मूवी में Siddhant Chaturvedi जी और Ishan Khattar जी का जो रोमांस है वो भी आपको बहुत पसंद आने वाला है, आपके आपको दोस्तों की याद जरूर दिलाएगा। इन शॉर्ट, अगर आपको मीम्स पसंद है, आप मीम्स को जीते हैं, तो भैया हमारी तरफ से रिकमेंडेड है कि आप ये मूवी देखिए। मूवी एकदम साफ़ सुथरी है, कोई भी गाली गलौच नहीं है, कोई भी एडल्ट सीन नहीं है, तो आप पूरे परिवार के साथ भी देखेंगे तो कोई मतलब ज़्यादा वो दिक्कत वाली बात नहीं है। मूवी जो सबसे ज़्यादा पसंद करेगी वो है सोलह साल से बीस साल की ऑडियंस। सोलह साल से बीस साल की जो ऑडियंस है, बीस बाईस साल की, उनको ये मूवी ज़्यादा पसंद आएगी क्योंकि इसमें कोई भी लॉजिक नहीं है, कोई लॉजिक आपको नहीं लगाना है। आप लॉजिक लगाएंगे वहीं से ये मूवी आपको नापसंद हो जाएगी, लॉजिक नहीं लगाएंगे तो आपको ये मूवी पसंद आएगी। तो मैं तो कहूँगा कि आप एक बार इसको देख सकते हैं। धन्यवाद।